स्वागत है आप लोगों का और आज मैं आप लोगों के लिए Darker Than Black anime के एपिसोड सेकंड को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जिन लोगों ने एपिसोड वन को नहीं देखा तो प्लीज़ पहले जाकर उसे देखें, क्योंकि सेकंड एपिसोड में फर्स्ट एपिसोड की स्टोरी कंटिन्यू हो रही है। बाकी जो न्यू व्यूअर्स हैं उन लोगों के लिए मैं एक चीज़ बताता हूँ, 2007 का एक एक्शन क्राइम एनिमे है, इसमें एक्शन भर भर के है। अब प्लॉट की बात करूँ तो कुछ गेट्स ओपन हुए थे दस साल पहले इस दुनिया में, जिसकी वजह से कुछ लोगों को सुपर नेचुरल पावर मिली थी और उन लोगों को कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं जिनको ये पावर मिली थी। पावर के बदले में उन्होंने अपने इमोशंस को खो दिया था और इमोशंस के बिना का एक इंसान जानवर के बराबर ही होता है। वो इमोशंस लोग हैं जो अपने बेनिफिट के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ऐसे में कुछ कॉन्ट्रैक्टर अच्छे भी हैं जो इन बुरे कॉन्ट्रैक्टर्स को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। इनके बीच की फ़ाइट है, हर एपिसोड में कुछ नई कहानियाँ देखने को मिलती हैं आपको, बहुत ही मज़ेदार है। मतलब मैं बोल रहा हूँ आपको, आप लास्ट तक वीडियो को देखें, ये नहीं मैं आपको बांध कर रखेगा और आप लास्ट तक देखिए, मतलब बहुत मज़ेदार एनिमे है। बाकी अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आती है, मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब पक्का कर दें, क्योंकि आप लोगों का एक छोटा सा लाइक मेरे चैनल के लिए बहुत बड़ा बूस्ट ला सकता है। तो चलिए चलते हैं मेन स्टोरी की तरफ। तो बस एक एपिसोड सेकंड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ पे एपिसोड वन खत्म हुआ था और ली सेंग चियाकी को ना वापस उसके रूम पे ले जा रहा होता है। तो जाते जाते बोलने लग जाती है रास्ते में कि अब ये दुनिया कॉन्टैक्टर्स की हो गई है और अब इस दुनिया में हमारा कुछ नहीं रहा, ये स्काई भी हमारी नहीं है, स्काई में से जो स्टार्स है ना वो भी नकली है। और अब हमें पता चलता है कि स्काई में उतने ही स्टार हैं जितने दुनिया के अंदर कॉन्टैक्टर्स हैं। जब भी कोई स्टार टूटता है उसका मतलब है कि एक कॉन्टैक्टर मर गया है। ये बातों बातों में बता दिया कि मैं एनआरआई में जॉब कर रही थी जहाँ पे ये गेट्स के ऊपर research कर रहे थे। गेट वो प्लेस जिसके ओपन होने के बाद कॉन्टैक्टर्स दुनिया में आए थे, उनको पावर मिली थी। और वहीं पे इसको इन सब चीज़ों के बारे में पता चला। और इसको ये भी पता है कि आम लोगों को कॉन्टैक्टर्स के बारे में इसलिए नहीं पता क्योंकि एम ई करके एक डिवाइस है जिसकी हेल्प से अगर किसी ह्यूमन को कॉन्टैक्टर के बारे में पता चल जाता है तो उसकी मेमोरीज मिटा दी जाती है। और बातों बातों में बताती है कि इसको ना कॉन्टैक्टर से हमेशा से नफरत है क्योंकि कॉन्टैक्टर्स ने इसके पेरेंट्स को भी मारा। और ये बातें करते करते अपने घर चले जाते हैं रूम पे। तो जब ये रूम पे जाती है तो उसका रूम ना पहले से किसी ने तहस नहस कर रखा होता है, तो ये चीज़ देख के ना रोने लग जाती है। तो ली सेंग इसको बोलता है कि तुम, मैं बगल वाले रूम में हूँ, अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मेरे पास आ जाना। तो ये उसके गले लग के रोने लग जाती है। तो ली सेंग इसको अपने रूम में ले जाता है। तो रूम में बातें करने लग जाती है इससे, बोलती है कि मुझे हमेशा से लगता था कि लुई एक दिन आएगा और मुझे यहाँ से लेके चला जाएगा, पर अब तो लुई भी नहीं रहा। तो ये से पूछता है कि अब तुम्हारा आगे प्लान क्या है? तो कहने लगती है प्लान तो लुई के पास थे, मेरे पास कोई प्लान नहीं है। तो ये इसको बोलता है कि चलो फिर मेरे साथ भाग चलो यहाँ से। तो कहती है तुम मुझे सिर्फ दो दिन से जानते हो, मेरे साथ भागना चाहते हो। तो कहता है कि देखो सिंपल सी बात है कि उन लोगों ने मेरा भी चेहरा देख ही लिया होगा, तो अब लोग मेरे को भी नहीं छोड़ेंगे, तो मैं तो यहाँ से भागूंगा, तो तुम मेरे साथ भाग चलो। तभी से ना सीढ़ियों पे कुछ आवाज़ सुनाई देने लगती है, इन लोगों को बातें कर ही रहे होते हैं, तो इसके गले लग जाती है ये डर के मारे कि कौन है। और ये जो सीढ़ियों पे आवाज़ आती है वो लोग होते हैं किरीहारा के ऑफिसर्स, पुलिस वाले, और वो इसको चियाकी को ढूंढते हैं, इसके घर पे रूम पे पहुंच गए। और ये रूम में आते हैं तो चियाकी तो बगल वाले रूम में होती है, तो उनको चियाकी मिलती नहीं, तो रूम में छानबीन करने लग जाती है कि इनको कुछ काम का मिले।
तो उन्हें वहाँ काम का कुछ नहीं मिलता। तो ये विंडो पे आते हैं कुछ आवाज़ सुन के, तो विंडो पे ना एक कैट दिखाई देती है। अब इस कैट को गौर से देखना, इसके बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ, यानी मैम आपको कई बार दिख गई होगी। तो उसके बाद यहाँ से ये लोग चले जाते हैं, यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और चियाकी और ली सेंग एक रेस्टोरेंट में होते हैं। ली सेंग इसको बोलता है कि एक मेरा फ्रेंड है, वो हमारे लिए ना नकली पासपोर्ट बना सकता है, उस पासपोर्ट की हेल्प से ना हम कंट्री से बाहर चले जाएंगे। तो ये बोलती है तुम एक स्टूडेंट हो, तुम्हें पासपोर्ट वगैरह वगैरह में कैसे पता है? तो ये बोलता है वो लंबी स्टोरी है, मैं बाद में बताऊंगा, पर अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है पैसा, क्योंकि वो पासपोर्ट बनाने के लिए हमें बहुत पैसा लगेगा। तो पैसा दोनों के पास नहीं है। तो ये इसको बोलती है कि चलो मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ। फिर ये बोलती है कि तुम्हें पता ही लोग मेरे पीछे क्यों हैं। तो ये इसको बेसिकली बंदे को पता ही नहीं है। तो ये बोलती है कि मेरे पास ना कुछ इन्फॉर्मेशन है गेट के बारे में, इसलिए सब लोग मेरे पीछे पड़े हैं, और उसको इन्फॉर्मेशन को अगर हम ब्लैक मार्केट में बेचें तो हमें बहुत पैसा मिलेगा। तो ये दोनों डिसाइड करते हैं कि उस पैसे को ये ब्लैक मार्केट, मतलब इस इन्फॉर्मेशन को ब्लैक मार्केट में बेच के पैसा लेंगे, उससे पासपोर्ट बना के यहाँ से भाग जाएंगे। तो इसको कहती है कि तुम, मैं खाना वाना खाओ, मैं वॉशरूम से होकर आती हूँ। तो ये वॉशरूम की ओर चली जाती है। अभी ली सैंग यानी ब्लैक रीपर के जो साथी होते हैं वो इसके पीछे ही बैठा होता है। इसको बोलता है कि इस लड़की से वो इन्फॉर्मेशन निकाल जितना जल्दी हो सके और उसके बाद इसको मार दे। तो ये बोलता है कि मुझे मेरे तरीके से मेरा काम करने दो और तुम यहाँ से चले जाओ। तो ये बात सुनकर उसका साथी वहाँ से चला जाता है। तभी ली सैंग ना नीचे से जोई के आदमियों को जो इसका पीछा कर रहे हैं चियाकी का, उन्हें देख लेता आते हुए। तो ये जल्दी से चियाकी के पास जाता है। चियाकी बाथरूम से बाहर आती है तो उसको लेके वहाँ से भागने लगता है। तभी ये लोग भी अंदर आ चुके होते हैं रेस्टोरेंट के और ये उनको देख के इनका पीछा करते हैं। अब यहाँ पे एक चेज सीन है, ये अपनी पावर्स का यूज़ करके इन पर अटैक करते हैं और इस इन चीज़ों में ना ली सैंग को थोड़ी चोट भी लग जाती है। अभी यहाँ से वहाँ से बाहर भाग जाते हैं। तो हमें एक सीन दिखाया जाता है कि जो ली के ली सैंग के साथी है वो लड़की और ये जो आदमी जिससे मिला था वो एक तीसरा पर्सन जिसका हमें चेहरा नहीं दिखाया, सिर्फ उसके बाद सुनाई दिखी। ये लोग बात कर रहे होते हैं ली सैंग के बारे में और इनको लग रहा होता है ली सैंग इनको धोखा देगा। तो तीसरा पर्सन जिसका हमें चेहरा नहीं दिखाया वो बोलता है कि वो अपने तरीके से काम करता है और तुम उस पर भरोसा रखो। तो ये लड़की उसको ढूंढने की कोशिश करती है क्योंकि इसका ऐसी पावर है कि अगर कोई भी चीज़ पानी के कॉन्टैक्ट में आसपास होगी ना तो पानी की हेल्प से ना बिल्कुल जैसे हम कैमरे में चीज़ें देखते हैं, ये किसी को भी देख सकती है, चाहे इंसान कहीं पे भी हो। ऐसे ली सैंग दिखाई नहीं दे रहा होता क्योंकि ली सैंग किसी ऐसी जगह पर चला गया है जहाँ पे पानी नहीं है। दूसरी तरफ हमें ली सैंग को दिखाया जाता है और ली सैंग चियाकी के साथ है और चियाकी रो रही है क्योंकि ली सैंग को ना चोट लग गई और वो बोल रही है कि ऐसा लग रहा है जैसे इन चीज़ों को ना मैं अपने साइड खींच रही हूँ और ये सब चीज़ें मेरे साथ क्यों हो रही है और ये कॉन्टैक्टर मेरे पीछे क्यों पड़ रहे हैं। काश मैं एन आर आई में ना गई होती, काश मैंने ये इन्फॉर्मेशन चोरी ना करी होती तो मेरी लाइफ बिल्कुल नॉर्मल होती। और फिर ये उसको बताती है कि जब बचपन में जब ये छोटी नहीं था तो इसने पहली बार कॉन्टैक्टर्स को देखा और एक कॉन्टैक्टर जो छोटी एक लड़की थी उसने इसके पेरेंट्स को मार दिया, तभी से कॉन्टैक्टर से नफरत करती है और इसलिए इसने वो इन्फॉर्मेशन चोरी करी थी। पर अभी इस इन्फॉर्मेशन से अपना छुटकारा पाना चाहती है ताकि इसकी नॉर्मल लाइफ हो जाए फिर से। तो इसको ली सैंग बोलता है कि तुम एम आई एम ई जो डिवाइस है उसकी हेल्प से सारी चीज़ें भूल जाओ ना, दोबारा से एक रीसेट करो ना और अपनी लाइफ को दोबारा अच्छे से जियो, और जब तुम्हारे पास कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं होगी तो लोग तुम्हारा पीछा नहीं करेंगे। तो ये बात सुन के ना ये अपनी जो सैंडल होती है उसमें से एक की निकालती है और ली सैंग को बोलती है कि तो फिर ये इन्फॉर्मेशन तुम रखो और मैं अपनी लाइफ को दोबारा से रीसेट करूँगी। तो ये लोग डिसाइड करते हैं कि इन्फॉर्मेशन ये ली सैंग को दे देगी और अपनी मेमोरीज रिमूव करवा देगी। तो ये लोग उस प्लेस पे पहुँचते हैं जहाँ पे इसने इन्फॉर्मेशन चोरी कर रखी होती है छुपा के। तो इन्फॉर्मेशन को लेते हैं, ये ली सैंग को दे देती है। तभी वहाँ पे ये देखते हैं जोई के लोग वहाँ पे भी पहुँच चुके होते हैं। तो इन्हें समझ में नहीं आता कि जोई हर जगह पे कैसे पहुँच रहा है। तो ये वहाँ से भागने लग जाते हैं। तो थोड़ा दूर जाके ना ली सैंग इसको बोलता है कि अपना ध्यान रखना, और इसको छोड़ के ना भाग जाता है। तभी हमें दूसरी तरफ किरीहारा को दिखाया जाता है और किरीहारा को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि इन लोगों को ना चियाकी की डेड बॉडी मिल गई है। और हमें दिखाया जाता है चियाकी की बॉडी, जो लड़की जो इसके साथ घूम रही थी ली सैंग के, उसकी पानी में तैर रही होती है। पर दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि चियाकी तो जिंदा है। और इनको एक और इन्फॉर्मेशन मिलती है कि बी के टू जीरो वन जो कोड नेम है ब्लैक रिपर यानी हमारे ली सैंग का, वो भी फिर से इनको एक्टिव दिखाई दे रहा है। तो अब ये भागने लगता है और एक जगह पे जाके इस इन्फॉर्मेशन को चेक करता है, पर इस डायरी में कुछ नहीं होता। और तब इसके चारों तरफ ना जोई के लोग इसको घेर लेते हैं। और अब हमें पता चलता है कि जो चियाकी है ना वो एक्चुअल में एक डॉल थी, जो एक्चुअल चियाकी है वो तो मर चुकी है। अब डॉल ऐसी बॉडीज होती है जिनकी हेल्प से हम एक इंसान की मेमोरी दूसरे की मतलब उस डॉल में डाल सकते हैं, और जब तक वो मेमोरी उस डॉल के पास रहेगी उसको लगेगा कि वही एक्चुअल इंसान है। इसलिए चियाकी इस डॉल को लग रहा था कि यही असली चियाकी है। पर जैसे ही इसके सामने कुछ कोड वर्ड बोलते हैं तो ये रीसेट हो जाती है और ये डॉल जो होती है चियाकी डॉल, ये ली सैंग पर अटैक कर देती है। तो ये लोग सोचते हैं ली सैंग मर गया, इसके पास आके बोलते हैं हमें तो लगा था इसने लुई को मारा है तो ये बहुत ही पावरफुल होगा। तभी हमें वो कैट दिखाई देती है और वो कैट भी एक कॉन्ट्रैक्टर है और वो बोल रही होती है और वो बोलती है कि ये है खतरनाक। और एकदम से ली सैंग खड़ा होता है और इन लोगों के पे अटैक करता है और इनको एक एक करके मारने लग जाता है। पर इनमें से एक कॉन्ट्रैक्टर ना ली सैंग को अपनी पावर का यूज़ करके मारने वाला होता है, पर जो चियाकी की डोल होती है ना वो बीच में आ जाती है और हमें पता चलता है कि इसके पास अभी भी चियाकी की थोड़ी मेमोरी थी, इसलिए खुद को चियाकी समझ रही होती है और ये इसको बचा लेती है और इन चीज़ों में ये डोल मर जाती है। अब वो बंदा वहाँ से भाग जाता है जिसका नाम जोई है, जो पुराने एपिसोड में दिखाया था। और तभी वहाँ पे ना ली सैंग के दोस्त मतलब पार्टनर्स आ जाते हैं और ये बोलते हैं कि तुम एक डोल की बातों में आ गए और वो जो इन्फॉर्मेशन थी ना वो दूसरे ग्रुप वालों को मिल भी चुकी है। तो ये लोग वो वो ब्लैक कैट बोलती है इनको कि इन चीज़ों में टाइम वेस्ट मत करो और जोई को ढूंढो। तो ये जोई को ढूंढते हैं, मतलब ये लड़की जो इसके साथ होती है अपनी पावर की हेल्प से जोई को ढूंढ लेती है और जो एक जगह इनको मिल जाता है वो पानी के अंदर से निकलता है। तो वहाँ पे ली सैंग भी पहुँच जाता है और ली सैंग इसको मार देता है। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया जाता है पुलिस वालों को जोई की डेड बॉडी मिल गई है। अब इन सब चीज़ों के कुछ दिनों बाद का हमें सीन दिखाया जाता है और जो ली सैंग होता है अपने रूम पे ना नॉर्मल फिर से खाना बना रहा होता है सब चीज़ों को भूल भाल के। तो जो कीरीहारा होती है उसके रूम पे आती है और बोलती है कि जो बगल वाले रूम में लड़की रहती थी क्या तुम उसे जानते हो? तो ये बोलता है कि मैं कुछ दिन पहले ही यहाँ पे आया हूँ और मैं नहीं जानता बगल में कौन रहता था और मैं उससे कभी मिला भी नहीं हूँ, और मुकर जाता है कि चियाकी से कभी मिला था क्योंकि एक कॉन्ट्रैक्टर है और इनके पास कोई भी इमोशंस नहीं होते हैं और इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि चियाकी मर गई है। और बस इस इसके बाद किरारा बोलती है कि ठीक है अगर तुम उसको नहीं जानते हो तो वहाँ से जाने लगती है। और बस इन्हीं वर्ड के साथ हमारा सेकंड एपिसोड भी ख़त्म हो जाता है।
तो गाइज़ यही थी सेकंड एपिसोड की एक्सप्लेनेशन। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब पक्का ही कर दें। Thank you so much.